नमस्कार दोस्तों, आज इस video में हम बात करने वाले हैं कि amaze XL kya hai और इसमें क्या पाया जाता है और amaze XL कैसे काम करता है और हमें हमारे पौधे में amaze XL की ज़रूरत क्यों पड़ती है और हमारे पौधे में amaze XL क्या रोल निभाता है और क्या हमें amaze XL का प्रयोग अपनी फसल में करना चाहिए और दोस्तों साथ ही इसका प्राइस क्या रहता है और इसकी डोज कितनी हमें यूज़ करनी चाहिए और किस समय हमें इसका स्प्रे करना चाहिए जिससे कि हमें amaze XL का रिजल्ट हंड्रेड परसेंट अपनी फसल पर मिल सके। तो किसान भाइयों, amaze XL biostat कंपनी का प्रोडक्ट है और इसे हम प्लांट ग्रोथ स्टिमुलेंट के नाम से भी जानते हैं। और दोस्तों amaze XL को बायो तकनीक की एक खोज से बनाया गया है और यह हमारी फसलों में न्यूट्रिशनल कमी को पूरा करता है। और दोस्तों amaze XL में बहुत सारे कॉम्बिनेशन काम करते हैं, जैसे कि seaweed extract, प्राइमरी न्यूट्रिशन और सेकेंडरी न्यूट्रिशन हमारी फसलों के लिए बहुत ज़रूरी है। और साथ ही दोस्तों इसमें अमीनो एसिड भी पाया जाता है जो कि हमारे पौधे की विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो दोस्तों amaze XL में यह सब कंटेंट्स होने की वजह से यह हमारे पौधे की संपूर्ण वृद्धि के लिए जिम्मेदार होता है। और साथ ही किसान भाइयों, अमीनो एसिड और seaweed extract होने की वजह से यह हमारे पौधे में बहुत से काम करता है। यह हमारे पौधे के तने को मजबूत बनाता है और हमारे पौधे की पत्तियों को हरी भरी रखता है और साथ ही पौधे में जड़ों का विकास भी बड़े अच्छे से करता है, जिससे हमारा पौधा सारे ज़रूरी न्यूट्रिएंट्स को जल्दी ग्रहण करता है। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि amaze XL की कॉम्बिनेशन की इसमें क्या-क्या पाया जाता है। तो दोस्तों amaze XL में अमीनो एसिड 19.3%, सीवीड जिसे हम एस्कोफिलम और नोडोसम भी कहते हैं, फर्मेंटेड बायोमास 20% पाया जाता है, स्टेबलाइजर्स एंड एक्यूज डाइल्यूटेंट्स सतासठ परसेंट होता है। और भी दोस्तों इसमें बहुत सारे कंटेंट्स पाए जाते हैं, जैसे कि एल लाइसिन तीन पॉइंट सात परसेंट, आर्जिनिन तीन पॉइंट एक परसेंट, एल ग्लूटामाइन तीन पॉइंट चार percent, L valine two point five percent, methionine तीन पॉइंट एक परसेंट, एल थेरोनाइन तीन पॉइंट पाँच परसेंट और एल्गिलिक एसिड एक परसेंट पाया जाता है। और किसान भाइयों, amaze XL को ऑर्गेनिक तरीके से तैयार किया गया है, यह पूरी तरह से ऑर्गेनिक है। तो दोस्तों इसमें जो seaweed extract content पाया जाता है वह कहाँ से मिलता है? तो दोस्तों सीवीड होता है समुद्री शैवाल और यह शैवाल केवल नॉर्दर्न अटलांटिक ओशन में ही पाया जाता है। और दोस्तों इसमें जो एक और कंटेंट पाया जाता है आर्जिनिन। तो दोस्तों आर्जिनिन एक तरह का एमिनो एसिड होता है जो हमारे पौधे की हार्मोन्स बढ़ाने में वृद्धि करता है या फिर यह हमारे पौधे में नए हार्मोन्स को बनाने की प्रक्रिया को तेज़ करता है। और तीसरा दोस्तों एल्गिनिक एसिड। तो दोस्तों यह समुद्र में पाए जाने वाले भूरे रंग के शैवाल से बनाया जाता है और नमी होने पर यह चिपचिपा बन जाता है और इसका रंग भूरा होता है। तो ये सभी इसमें पाए जाने वाले ज़रूरी न्यूट्रिएंट्स हैं। तो दोस्तों बात करते हैं amaze XL की यूज़ की। तो दोस्तों amaze XL को बड़े-बड़े पेड़ पौधों में भी यूज़ किया जाता है, क्योंकि amaze XL के उपयोग से फूल तो दुगने होंगे ही, साथ में यह फ्रूट सेटिंग, शाइन और साइज़ को भी बेहतर करता है।
और दोस्तों अब बात करते हैं कि हमें अपनी फसलों पर amaze XL को कब यूज़ करना चाहिए। तो दोस्तों amaze XL को यूज़ करने की पहली अवस्था है फुल सेटिंग, मतलब कि आप फ्लोरिंग के समय में amaze XL को यूज़ कर सकते हो। इसके उपयोग के बाद आपको फूल तो दो गुने देखने को मिलेंगे ही, और साथ में यह आपकी फूल झड़ने की समस्या को भी रोकेगा और फल की ग्रोथ भी अच्छे से होगी, साथ ही फूल की ग्रोथ भी अच्छे से होगी और आपकी पौधे की ग्रोथ भी अच्छी देखने को मिलती है, जिसके बाद हमें फल भी ज़्यादा देखने के लिए मिलेंगे और हमारा फल भी चमकदार बना रहता है। और साथ ही दोस्तों यह हमारे पौधे में रोग प्रतिरोध क्षमता को भी बढ़ा देता है, जिससे कि स्ट्रेस की स्टेज में भी हमारा पौधा हेल्दी रहता है। और दूसरा दोस्तों फूल फल की सेटिंग तो करता ही है, और साथ में हमें फ्रूट डेवलपमेंट स्टेज में जल्दी हार्वेस्टिंग हमें अपन जल्दी हार्वेस्टिंग हमें करने को मिल जाती है। और यह हमारे फल को फटने से भी बचाता है, आप तस्वीर में देख सकते हो। और दोस्तों amaze XL पौधे और फ्रूट की शेल्फ लाइफ को भी बढ़ाता है और यह हमारे फल को वजनदार बनाता है और हमारे फल की क्वालिटी को बनाए रखता है। तो दोस्तों बात करते हैं कि आप amaze XL को कैसे यूज़ कर सकते हो। तो दोस्तों सबसे बेटर रिजल्ट के लिए तो आपको amaze XL को अकेले ही यूज़ करना चाहिए और बाकी आप इसमें कोई भी फंगिसाइड या इंसेक्टिसाइड मिलाकर यूज़ कर सकते हो। आप इसे अल्कलाइन युक्त पेस्टिसाइड के साथ मिलाकर यूज़ ना करें। और दोस्तों amaze XL को स्प्रे करने का टाइम जो रहता है वो सबसे बेस्ट टाइम होता है सुबह के समय, क्योंकि दोस्तों सुबह के समय हमारा पौधा फोटोसिंथेसिस के द्वारा खाना बनाने का काम करता है। तो उस समय पर अगर हमने amaze XL का प्रयोग अपने पौधे पर किया है तो हमें इसका रिजल्ट अपने पौधे पर बहुत ही जल्दी देखने के लिए मिलेगा। और दोस्तों बात करते हैं इसकी डोज़ की। तो दोस्तों इसका डोज़ रहता है लगभग 25 एम एल पंद्रह लीटर पानी की टंकी में और 500 एम एल पर एकड़ के लिए। और दोस्तों अब एक और बात करते हैं amaze XL के बारे में कि दोस्तों amaze XL एक सिस्टमिक तरीके से काम करता है, मतलब कि अगर आपने अपने पौधे में amaze XL की स्प्रे करने से पहले यदि कोई फंगिसाइड या किसी इंसेक्टिसाइड का स्प्रे किया है तो दोस्तों amaze XL करने के बाद वह दवा भी हमारे पौधे में पूरी तरह से चली जाएगी और हमारे पौधे में उस दवा का भी असर बहुत जल्दी होगा सिर्फ amaze XL की वजह से। तो दोस्तों बात करते हैं इसकी प्राइस की। तो दोस्तों इसका ढाई सौ एम एल का प्राइस नौ सौ रुपये के आसपास मिलता है। तो दोस्तों आज की video में इतना ही। अगर आपको आज का video अच्छा लगा हो तो लाइक करना, comment करना और साथ ही आपके कोई सवाल या कोई सुझाव रहते हैं तो दोस्तों आप कमेंट्स के माध्यम से हमसे पूछ सकते हो। और साथ ही दोस्तों video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, जहां पर जाके आप अपने सवाल या सुझाव हमें दे सकते हो या हमसे पूछ सकते हो। मिलते हैं आपसे अगली video में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।